हाई सुदेंस आज हम लोग क्लास इक्स के साइंस टेक्स बुक का चैप्टर नमबर वन जो की है फूड वे डाज़ इट कम फ्रॉम इसके हम लोग की वर्ड्स डिसकस करेंगे तो फिर चलिए डिसकस करते हैं तो पहला की वर्ड के है हमारा पहला की वर्ड है इंग्रेडियंस ऑक्राइडियंस इंग्रेडियंस करते हैं दिज फॉड दिफॉड is made up of some materials that are called ingredients उक फूड जिन भी चीजों से बनता है वो इंग्रेडियंस है जैसे चावल चावल के से बनता है rice and water तो rice and water चावल के ingredients next is edible edible को आप कह सकते हो edible का synonym होता है eatable पर आपको definition लिखने है तो आपको लिखना है the food which is eatable is called edible जैसे हम लोग क्या हम लोग कर्चे आलो को का सकते हैं no so it is not edible क्या हम लोग पके हुए आलो को खा सकते हैं it is it is edible next हमाय nectar what is nectar this sweet juices of honey is called nectar जो भी honey रहते हैं honey जो flower के juices रहते हैं बही बीज फ्लावर के juices से लाती है honey तो जो flower के juices हैं उसे nectar कहते हैं आप यह भी लिख सकते हो the juices of flower by which the honey bees make honey is called nectar next is sprouted seeds seeds तो आप जानते होंगे जैसे छोले यह सब यह सारे मतलब क्या हो रहते हैं mustard seeds भी एक example is sprouted seeds का मतलब क्यों होते हैं कि हमने उसे पानी में बिंगो के रखा उसका embryo निकल गया अपने यह सारे 5th class में पढ़ा हुआ है उसका embryo निकला और तब वो sprout हो गया तो sprouted seeds क्या होते हैं खाले यह समक्राभू निकला रहे हैं सब्सक्रावल यह सब्सक्रावल तो थे विए और पानी में रखेंगे तो वह sprout हो जाएंगे और वह edible हो जाएंगे त्येये त्येये है sprouting speaks next time herbivore herbivore क्या होते है the animals which eats only plant products are called herbivore for example deer deer is an example of herbivore next time carnivore the plant the animals which eats only animal products are called carnivores जैसे lion lion क्या करते हैं हंट करता है किसको हंट करता है भाई लाइन करता है हंट अपने प्रे को प्रे कौन लेता है जैसे deer lion deer को हंट करते हैं प्रेयों lion plant products बिल्कुल नहीं खाता है बिल्कुल भी नहीं इसलिए carnivore एक से omnivore omnivore means जो herbivore और carnivore दोनों means जो की जो plant products भी खाता हो और animal products भी खाता हो उसे हम लों कहते हैं omnivore omnivore for example humans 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 दोनों खाते है dogs और cats लोग यह सारे एक्जाम्पल है उमनी बुर्ट तो यह था हमारा keywords chapter 1 के अगर आपको कोई बिलाउट है तो आप comment section में बनता सकते हैं थैंक यू और बाबाए